नमस्कार, आज मैं लेकर आई हूँ आलू के पापड़ बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी। कितना ट्रांसपेरेंट पापड़ हमारा बनके तैयार है और बहुत ही कुरकुरा भी बनता है ये और इसको हम बनाएँगे बिना मशीन के। तो यहाँ पे ली है मैंने आधा किलो उबले हुए आलू। आलू को मैंने उबाल के इसके छिलके उतार ली थी। अब हम लेते हैं एक मिक्सिंग बोल और आ, सारे आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। आप कद्दूकस की जगह इसको मेसर की मदद से मेस भी कर सकते हैं। तो मैंने सारे आलू को कद्दूकस कर ली है। अब मैं हाथों की मदद से आलू को थोड़ा सा इस तरह से गूँथ लेती हूँ ताकि इसमें अगर कोई बड़ा सा छूट गया हो तो वो भी मिस हो जाए। इसको मैंने दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से हाथों से गूँथ ली है। अब हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच कलौंजी, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। मुट्ठी भर यहाँ पे ली है मैंने धनिया, आप चाहे तो यहाँ से कोई भी चीज़ आप स्किप सर कर सकते हैं अगर पसंद ना हो तो। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें डालते हैं एक चम्मच जितना रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डालने के बाद हम फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये मिक्स हो गया है तो अब हम छोटी छोटी लोई उठाकर इस तरह से बना लेते हैं। और एक पन्नी ली है मैंने नीचे से और एक आलू के लोई को रख देते हैं और हम दूसरे पन्ने ऊपर से रखते एक प्लेट की मदद से इसको इस तरह से पतला कर देते हैं, चपटा कर देंगे। ये चपटा हो गया है तो इसी तरह से हम सारे पापड़ बना के तैयार कर लेंगे। और ये पापड़ तैयार हो चुका है। अब मैं इसको पाँच घंटे के लिए धूप में रख दूँगी। पाँच घंटे बाद ये इस तरह से हो चुका है। बहुत ही ट्रांसपेरेंट बन चुका है, सूख चुका है पापड़ तो तैयार है। अब हम इसको तल के ट्राई करते हैं। मैंने यहाँ पे तेल को गरम कर ली है और पापड़ को हम तल लेते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, इससे सबसे पहले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो पापड़ को मैंने तल ली है। अब मैं इसको तोड़ के आपको आवाज़ सुनाती हूँ, ये कितना क्रिस्पी बनता है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है। Thank you for watching. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।